और जो लोग अपने आपको हिंदू कहते हैं वो 24 गंटा हिंसा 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 नफरत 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 असत्य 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 विश्व हिंदू परिशद रामगड की ओर से कई कारकरता राहूल गांदी मुर्दाबाद के नारे लगा रहे हैं उससे पहले मैं बता दू कि ऐसा ये क्यूं कर रहे हैं एक से दो दिन पहले ही राहूल गांदी ने सदन में हिंदूों के खिलाब आपत्ती जनक टिपणी की थी उस टिपणी के आलोग में पूरे देश भर में उनके खिलाफ एक आक्रोश का मावल है ट्वीटर पर ट्रेंड चल रहा है और सोशल मीडिया पर उनके खिलाफ आंदोलन चल रहा है आप देखिए यहाँ पर की कैसे राहूल गांदी के पुटला का दहन हो रहा है मुदाबान के कार्करता काफी आक्रोशित है राहूल गांदी का पूटला देयन कर रहे है और क्यों कर रहे हैं पहले पूछ लेते हैं जैसा कि मैंने बताया कि कुछ तिपपिटी का डिपणी वई थी क्या क्यों कर रहा हैं काम करते हैं और अभी बोले कि हिंदु के मैं हिंसक है और हिंदु कि इसे कौई बात नहीं है बात करते हिंदू के आस्था से के साथ खेलना बंद करो अइसा नारा लगा रहें क्यों देखे वह हिंदू नहीं है वह पाकिस्तानी है एक पाकिस्तान का एक दलाल है राहूल गांदी जो यह काम कर रहे हैं और हिंदू को जो गाली देगा वह कोई पार्टी और कोई पॉल्टिक्स नहीं होता है जो हिंदू के हीत में बात करेगा वह हिंदूस्तान में राज करेगा और हिंदू के भीरोध में बात करेगा वो पाकिस्तान चले जाए गिराज सिंग वाला बात डैलोग याद आ गया किया नाम हुआ आपका हम यही कहना चाहते हैं कि राहुल गांदी जीश परकर सदन में आकरमनकारी है असद सद इसत यह हिंदू सब्द को बार-बार रीपीट करके सदन में वह सबीत कर दी है कि पूर्ण रुम से वह लिदा उसका उत्तर रहूल गांधि को वल्टे मेरि क्या नाम हुआ मैनम अश्वान कित्सिंग तो आप एतना एग्रेसिव क्यूं हो गहे उभी तो हिंदzusने में रह रहा है हिंदू को हींदु को आपके हींदु को होते दें और रहे होते तो एकाली बूलते चीए अधेर ऑफिडेव जीन नहीं वेदा पर आपको ततकाल माफी मागना चाहिए चाहिए तो राजीव गांदी बोली चुके हैं बड़े पेड़ गिरते हैं तो थोड़ा सानुक्सान होता है बड़े पेड़ गिरते हैं तो थोड़े को नुक्सान होता है लेकिन बार बार आप हिंदु को ललकार रहे इसका मलब आप हिंदु को क्या देखना चाहते हैं अगर एक जुट हो गया तो कॉंग्रेस का नाम उनिसान इस देश से खदम हो जाएगा इसलिए राहूल गांदी चालिस सी निनान पे गए हो नो और जीरो पे होने पे कोई जल्दिबाजी नहीं होगा इसलिए जो भी अगर आप नसा करके आप संसद में बोलते हो इसलिए अगर हिंदु सहंसील है तो उसको सहने दो और जिस दिन ललकार हुआ ठांड़ो होगा और उसके जिमवार पूरी कि पूरी कॉंग्रेस पार्टी होगी जय स्री राम चलिए यह तो पूरा ललकार रहे हैं विश्विंदु प्रसद वाले क्या नाम हो भाई साब सौरे सौरे जी क्या है इतना सब लोग आप लोग पंके हुए है बात है कि हिंदुों को जो है वो हर समय आहत करते रहते हैं ज जो परिस्तिती है वो हिंदुों के सहन सीलता के चलते हैं हिंदु के बारे में कुछ जानते ही नहीं है हिंदु क्या है हिंदु जो है वो सुरू से बसुदेव कुटकम के रूप में रहा है तो वो हिंदु को जानते नहीं है और हिंदु को आहत करते रहते हैं हिंदुों को हिंसक बोलना ये बिल्कुल असहनिय होगा हिंदू समाज के लिए तंसत भवन में इस तरह का बयान देना बिल्कुल किसी के लिए स्विकारे नहीं है क्या ये सवाल नहीं उठना चाहिए कि ये हिंदूओं के लिए तो बोल दिया गया क्या ये ही बात अन्य मजहब के लिए बोलने की हिम्मत रखते राहूल गांदी ये बड़ा सवाल है ये सवाल उन तक भी जाना चाहिए और जो देख रहे हैं उनको भी ये सवाल पूछना चाहिए धन्यवाद